कैटरपिलर। कैटरपिलर का मतलब झिल्ली होता है। जितनी भी तितलियाँ या मोट होती हैं, ये सभी अंडे देती है और फिर ये धीरे धीरे बड़ी हो जाती हैं और बटरफ्लाई में चेंज हो जाती हैं। कैटरपिलर में स्पेशल ग्लैंड होती है, जिससे वह सिक्रीशन करती हैं और इसी सिक्रीशन से सिल्क बनाती हैं। कैटरपिलर के सिर पर बारह छोटी छोटी आँखें होती हैं, जिसे हम ओसिली कहते हैं। इसके सिर पर दो जोड़ी जबड़े भी जुड़े रहते हैं, जो मैंडिबल्स कहलाते हैं। कैटरपिलर की स्किन स्ट्रेचेबल नहीं होती है और इसका साइज़ बढ़ने से स्किन टूटती जाती है। कैटरपिलर के आगे तीन जोड़ी पैर होते हैं, जिसे हम थोरेसिक लेग कहते हैं। ये चलने तथा पकड़ने का काम करती हैं। कैटरपिलर के पीछे के पैरों को हम प्रोलेग कहते हैं। वह डालियों को पकड़ने का काम करते हैं। इसकी बॉडी तेरह सेगमेंट में में डिवाइडेड होती है। सभी इंसेक्ट की तरह यह भी अपने शरीर पर मौजूद छेदों से ही सांस लेते हैं। ज़्यादातर कैटरपिलर का कलर हरा ही होता है, ताकि वह आसानी से पत्तियों में छुपे रह सके, क्योंकि इनका मुख्य आहार पत्तियाँ ही होती हैं। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि कुछ कैटरपिलर तो मांसाहारी भी होते हैं। कैटरपिलर बहुत ही सुंदर होते हैं, जैसे कैबेज या वाइट कैटरपिलर बहुत सुंदर स्पॉट होते हैं। टाइगर मोठ एकदम लाल रंग का होता है। पस मोठ का शेप एकदम अलग ढंग का होता है। एम्परर मोठ हरे रंग का बहुत सुंदर कैटरपिलर होता है। पता है बच्चों, वैसे तो मोठ के सभी कैटरपिलर सिल्क बनाते हैं, लेकिन जो सबसे अच्छी क्वालिटी का सिल्क बनाते हैं उसे सिल्क वॉर्म कहा जाता है।